तो हेलो फ्रेंड अनुक्रमा चैनल। तो फिर इस वीडियो में आपको आपके pc में आपको प्राइमरी और सेकेंडरी दो hard disk एक साथ लगाना है और आपको किसी एक hard disk पूरी तरह प्राइमरी आपको करना है। तो जब अब boot होगा आपके कंप्यूटर में तो उसी hard disk से boot होगा। तो ऐसे जो hard disk है तो ए hard disk आपको एक से और दो दो hard disk की और भी ज़्यादा hard disk है आपको, तीन hard disk है, चार hard disk है, नहीं तो आपके पास M two S S D है तो एस एस डी आप boot करना चाहते हैं, आपके जो प्राइमरी करना चाहते हैं आपके एस एस डी को, तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन है। boot मेनू में जाने के बाद कुछ ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करके रखना है। जो आपके जो जब boot होगा आपके कंप्यूटर तब वो जो एस एस डी है एस एस डी से boot होगा। तो इस वीडियो में आपको सारा कुछ इस वीडियो में जानकारी आपको मिल जाएगा, तो वीडियो देख लीजिएगा तो आपको समझ आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फिर सबसे पहले यहाँ पर दो hard disk हम लोग यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पर आपको पावर सप्लाई देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मेरा जो डीवीडी राइटर है, तो यहाँ पर आ, जो पावर सप्लाई के लिए और जो डेटा के लिए जो केबल दिया गया है वो हम लोग ओपन करके यहाँ पर जो hard disk हम लोग लगाएंगे वो hard disk में हम लोग कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर दो hard disk लगाने के लिए आपको एक्स्ट्रा कुछ भी वायर वगैरह आपको लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पर दो hard disk के लिए यहाँ पर जो पावर के लिए और जो डेटा के लिए जो केबल है वो आपको मिल जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमने एक hard disk यहाँ पर लगा दिया है और ये डेटा के लिए ये पोर्ट हम लोग यहाँ पर दे रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए नीचे साइड में और एक है और ये ऊपर की साइड में और एक है।
तो फिर मेरे इस pc में दो hard disk हमने लगा दिया है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर माई pc में राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो मैनेज लिखा हुआ है यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। तो उसके बाद यहाँ पर डिस्क मैनेजमेंट जो लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। देख सकते हैं यहाँ पर दो डिस्क लगा हुआ है, एक डिस्क जीरो है और एक डिस्क ऑन है। तो यहाँ पर जीबी भी आप लोग देख सकते हैं, टू थर्टी टू जी बी है डिस्क जीरो में, और ये डिस्क ऑन में है one forty nine G B. तो ये सी में यहाँ पर हंड्रेड जी बी हमने कर दिया है। तो ये जो है ये दो, दोनों में ही हमने Windows 10 लगा हुआ है, सिक्सटी सिक्सटी फोर बिट लगा हुआ है। तो अभी ये जो चल रहा है ये डिस्क वन से चल रहा है। तो आप डिस्क जीरो से जीरो में जो डिस्क लगा हुआ है उससे भी आप चला सकते हैं। तो ये चलाने के लिए आपको ये रीस्टार्ट करना पड़ेगा और boot settings आपको करना पड़ेगा। तो boot settings करने के बाद यहाँ पर आप आ, आ, कौन सा डी जो hard disk है, hard disk से ये ओपन होगा वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं।
तो फिर और थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर माई pc में आने के बाद
यहाँ पर डिश आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर डिश जीरो और डिश ऑन, तो डिश ऑन से यहाँ पर चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड जी बी यहाँ पर दिख रहा है, हंड्रेड वन जी बी यहाँ पर है। तो इसी से Windows 10 यहाँ पर चल रहा है। और दो दो डिवाइड किया हुआ है डिश, तो ये एक है और ये एक है forty seven point eight G B, तो ये दो हो गया है। अभी आ, ये जो आ, और, और जो जो है ये डिश जीरो से जीरो है और यहाँ पर जो Windows 10 लगा हुआ है ये, ये देख सकते हैं यहाँ पर Windows 10 का फाइल है। तो ये डिश जीरो में जो Windows 10 है उसका फाइल ये सब आप देख सकते हैं। तो चलिए अभी रीस्टार्ट करके आप लोगों को दिखा देते हैं।
तो फिर अभी हम लोग यहाँ पर रीस्टार्ट करेंगे। तो रीस्टार्ट करने के टाइम आपको कोई भी ऐप वगैरह ओपन किया हुआ है तो यहाँ पर रीस्टार्ट एनीवे आप कर लीजिएगा। और boot मेनू ओपन करने के लिए एक एक pc में एक एक की यूज़ होता है। तो यहाँ पर आपके pc में F ten, F twelve, F eleven जो भी हो सकता है, मगर मेरा ये जो यहाँ पर फॉन्टेक सिक्सटी वन यहाँ पर लगा हुआ है, तो यहाँ पर डिलीट करने से यहाँ पर boot मेनू ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर boot मेनू ओपन हो गया है। यहाँ पर कौन सा hard disk से ये ओपन होगा वो हम लोग यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, प्राइमरी और सेकेंडरी हम लोग करेंगे। तो यहाँ पर सारा ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर एरो एरो करके यहाँ पर जो boot लिखा हुआ है वहाँ पर आप चला आइए। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो कीबोर्ड का जो एरो बटन है वहाँ पे प्रेस कीजिए तो साइड में आ जाएगा। तो ऐसे करके यहाँ पर जो boot जो ऑप्शन है यहाँ पर आ जाइए। तो देख सकते हैं यहाँ पर सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर नीचे hard disk B B S priorities में आ जाइए। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की साइड में जो एरो है वो दे के हम लोग यहाँ पर आ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ऊपर साइड में कुछ भी आ, आपको नहीं करना है, बस यहाँ पर आ जाइए। आने के बाद यहाँ पर बस एंटर कर दीजिए। तो एंटर करने के बाद यहाँ पर आपके pc में जितना hard disk यहाँ पर रहेगा सब यहाँ पर शो करेगा। तो आप लोग आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दो hard disk यहाँ पर लगा हुआ है। यहाँ पर पेन ड्राइव भी हम लोग लगाएंगे तो यहाँ पर शो कर जाएगा, जो पेन ड्राइव का जो नेम है वो उस नेम यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको प्लस और माइनस से आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर ऊपर की साइड में आपको जो पहला वाला जो है वो आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर boot ऑप्शन ऑन में जो भी hard disk रहेगा, जो भी पेन ड्राइव जो भी यहाँ पर सिलेक्ट रहेगा उससे ही जो pc है आपके boot होगा। यहाँ पर बूटेबल पेन ड्राइव से आप विंडोज़ लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो पेन ड्राइव है, पेन ड्राइव boot ऑप्शन ऑन में आपको रखना पड़ेगा। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए यहाँ पर जो पोर्ट है यहाँ पर जीरो वन जीरो टू करके यहाँ पर चार यहाँ पर दिया गया है। तो जीरो वन कौन सा hard disk में लगा हुआ है वो उससे आप पता कर सकते हैं। और यहाँ पर hard disk से ऊपर भी मॉडल नंबर लिखा हुआ रहेगा, उस नंबर देख के भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा चार hard disk यहाँ पर लगा हुआ है, तो दो hard disk यहाँ पर है और यहाँ पर मॉडल नंबर भी दिया गया है।
तो यहाँ पर जीरो वन जो साटा में जो hard disk लगा हुआ है उससे हम लोग boot करेंगे। तो यहाँ पर स्किप करके यहाँ पर आ जाइए। तो देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर में यहाँ पर boot ऑप्शन वन यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर आपका मॉडल नंबर भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जो पी जीरो लिखा हुआ है तो उससे भी आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एफ टेन प्रेस करने से यहाँ पर सेव करके ये ओपन होगा। देख सकते हैं यहाँ पर हमने एफ टेन प्रेस करके यहाँ भी यहाँ पर येस कर देंगे। तो एंटर करने के बाद ही ये येस हो जाएगा और यहाँ पर पी जीरो में जो hard disk लगा हुआ है उससे ये चालू होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। ऐसे करके आपके एक से ज़्यादा hard disk है वो आप एक प्राइमरी कर सकते हैं, एक सेकेंडरी कर सकते हैं। तो आप के दो से ज़्यादा hard disk है तो सबसे पहले वाला जो प्राइमरी है प्राइमरी कर लीजिए, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद भी और भी hard disk है तो आप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ओपन हो गया है। अभी कुछ सेटिंग हम लोग करेंगे। तो फिर सबसे पहले यहाँ पर माई कंप्यूटर का जो डेस्कटॉप आइकन है वो हम लोग ले आएंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर पर्सनलाइज में आप क्लिक कीजिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो थीम जो लिखा हुआ है यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर राइट में आ जाइए। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर डेस्कटॉप आइकॉन सेटिंग, यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो कंप्यूटर है यहाँ पर आप टिक कर दीजिए। तो टिक करने के बाद यहाँ पर अप्लाई करने से डेस्कटॉप में माई कंप्यूटर का जो आइकॉन है वो आ जाएगा।
तो फिर आप अभी आ, कोई भी hard disk लेना चाहते हैं तो आ, देख सकते हैं आपके पास ऑलरेडी एक hard disk है, तो आप वो बस स्टोरेज के लिए रखिए और आपके pc में SSD लगा दीजिए। सबसे अच्छा होगा आप M two SSD लगा दीजिए, तो उसका जो स्पीड मिलेगा वो बहुत अच्छा मिलेगा। नॉर्मल SSD से M two SSD जो है उस उसमें थोड़ा सा ज़्यादा आपको स्पीड मिल, मिल जाएगा।
सिर्फ SSD लगाने से आपको स्पीड नहीं मिलेगा, आपको ऐसे करके प्राइमरी आपको कर लेना है। जो SSD होगा वो आप प्राइमरी कर लीजिए और जो hard disk है वो आप सेकेंडरी कर लीजिए। तो जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, जो भी आपको काम कर रहे हैं कंप्यूटर में, वो SSD से होगा। तो अभी इस टाइम में कुछ अच्छा क्वालिटी का SSD का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप प्राइस देख सकते हैं और उस लिंक से आप ले भी सकते हैं।
तो फिर ऐसे करके आपके पास एक से ज़्यादा hard disk है, आपके पास SSD लगा हुआ है, तो भी ऐसे करके आप किसी एक को आपको प्राइमरी कर सकते हैं और जो अदर जो और भी जो hard disk लगा हुआ है वो सब आप सेकेंडरी कर सकते हैं। तो उस बस सेकेंडरी जो है वो आपके बस स्टोरेज के लिए रहेगा और प्राइमरी जो है वो boot होगा उस hard disk में। और सबसे अच्छा होगा आपके जो SSD लगा हुआ है वो SSD से ही आप कीजिए, और SSD नहीं है तो किसी भी hard disk आप प्राइमरी कर सकते हैं। तो यही छोटा सा जानकारी देने के लिए ये वीडियो मैंने तैयार किया है। तो thanks ये छोटा सा वीडियो देखने के लिए, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और ऐसे और भी वीडियो देख सकते हैं कीजिए मेरे चैनल को चैनल में दबा दीजिए।